सरकारी राशन की दुकानों पर मिलने वाला चावल यूपी के बाहर भेजा जा रहा है। आगरा पुलिस ने भारी मात्रा में सरकारी चावल पकड़ा है। चावल Haryana पहुंचाया जा रहा था। चावल के साथ 4 गिरफ्तार भी किए गए हैं।
राशन के चावल की जमकर कालाबाजारी होती है। बड़े पैमाने पर राशन के चावल को दूसरे राज्यों तक पहुंचाया जाता है। जिला पूर्ति विभाग के द्वारा शिकायत दर्ज कराई गई थी। शिकायत दर्ज होने के बाद डीसीपी वेस्ट सोनम कुमार की टीम ने एक्शन शुरू कर दिया। पुलिस ने 4 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसमें खेरागढ़ का रहने वाला सुमित उर्फ इल्ले, अछनेरा का मनीष अग्रवाल, खेरागढ़ का घनश्याम और खेरागढ़ का ही जय किशन गिरफ्तार किया गया है। सुमित उर्फ इल्ले मनीष अग्रवाल का साला लगता है। मनीष अग्रवाल सरकारी चावल को कम दामों में खरीदता था और दूसरे राज्यों में बेचता था।
देखिए, 12 सितंबर को पूर्ति निरीक्षक सुनील कुमार के द्वारा तहरीर दी गई थी। उस क्रम में 10 सितंबर को हम लोगों ने ग्राम रायबा बुद्धा का नगला में तो मनीष के घर से 59 बोरियां बरामद की थी, लगभग 270 क्विंटल चावल है। और इसके बाद इसको वर्कआउट करने के लिए टीमें लगाई गई थी और ACPs के अंदर लगभग 7-8 टीमें बनाई गई थी, 3 अलग अलग ACP के अंदर। इस धरपकड़ में लोग लगे हुए थे, पर आज मुखबिर से सूचना प्राप्त हुई और उस क्रम में हम लोग 4 लोग यहाँ गिरफ्तार कर रहे हैं। इसमें सुमित उर्फ इल्ले, मनीष, घनश्याम और जयकिशन। इसमें घनश्याम और जयकिशन जो है वो कोटेदार हैं। ये लोग अवैध रूप से जो है अंतर्राज्यीय विक्रय करते थे। पहले तो भंडारण भी करते थे और अंतर्राज्यीय विक्रय करते थे। इनसे पूछताछ की गई है, विस्तृत पूछताछ आख्या बनाई गई है।
भारी मात्रा में चावल की बोरियां बरामद की गई हैं। 559 बोरियां चावल से भरी हुई पकड़ी गई हैं। पकड़े गए चावल को पंजाब और Haryana पहुंचाना था, लेकिन उससे पहले थाने पहुंच गया।
जो भी लिंकेजेस हैं, जो भी बरामद हुआ है, डायरी वगैरह इनके पास है, इन सब लोग लिंकेजेस पे भी काम कर रहे हैं। भविष्य में इसमें जैसे भी हमें इस गैंग का पर्दाफाश होगा, बाकी मेंबर्स को भी पकड़ा जाएगा। अगर कोई सरकारी मुलाजिम है तो उसको भी नहीं बख्शा जाएगा इसमें। और इसमें जो भी गैंगस्टर की कार्रवाई अगर होनी है, अगर माफिया की कार्रवाई, जो भी नियमानुसार कार्रवाई बनती है, इस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। देखिए, इसमें अभी हम लोग तो 4 लोग अभी भेज रहे हैं। इसमें मनीष का आपराधिक इतिहास भी है, ये इस पर लगभग 4 मुकदमे हैं आवश्यक वस्तु अधिनियम के और सुमित पे, और जो मनीष है इस पे भी 3 मुकदमे हैं, 2 जुआ अधिनियम के हैं, एक आवश्यक वस्तु अधिनियम का है। तो इनके पूरे गैंग को हम लोग वर्कआउट कर रहे हैं। जो पूछताछ में निकल के आया है या सर्विलांस के द्वारा जो भी हम लोगों ने निकाला है, उस पर काम कर रही है टीम।
दरअसल राशन की दुकान से चावल खरीदकर तमाम उपभोक्ता सस्ते दामों में बेच देते हैं। कई राशन डीलर भी इसमें शामिल हैं, लेकिन अक्सर देखने में यही आता है जो उपभोक्ता है वो चावल लेता है, कम दामों में लगे हाथ बेच देता है। खरीदार भी खड़े रहते हैं, गली मोहल्लों में भी चावल के खरीदार घूमते रहते हैं। गरीबों को दो वक्त का निवाला मिल सके, इसके लिए सरकार ने अंत्योदय योजना भी चला रखी है। सरकारी सस्ते गल्ले की दुकान से गरीबों को चावल और गेहूं दिया जाता है, लेकिन चावल में बड़ा खेल होता है। ऐसा नहीं है राशन डीलर ही इसमें शामिल हैं, ग्राहक भी इसमें शामिल है। ग्राहक चावल को दुकान से लेते हैं और उसको तत्काल बेच भी देते हैं। खरीदने वाले भी मौके पर मौजूद रहते हैं। तमाम डीलर ऐसे हैं जो खुद ही चावल खरीद लेते हैं। बड़े पैमाने पर चावल का खेल चल रहा है। आगरा का चावल दूसरे राज्यों में पहुंचाया जाता है। जिस पैमाने पर आगरा पुलिस ने चावल पकड़ा है, उससे साफ हो जाता है किस हद तक इसमें माफिया सक्रिय है। कब तक ये खेल चलेगा? जिम्मेदार उपभोक्ता भी है, क्योंकि चावल लेकर बेच देते हैं, सस्ते दामों में बेच देते हैं। अपने साथी अगले दुबे के साथ राकेश कनौजिया, SEA News, Agra.